आओ सुनाऊं तुम्हें ande ka Funda, ये नहीं कोई मामूली फंडा। अरे ये मैं क्या कर रही हूँ, गाना गा रही हूँ? नहीं नहीं, ये कोई सिंगिंग की क्लास नहीं है, मेरा वही है बिल्कुल Easy recipe for bachelors का ये है एक स्पेशल एपिसोड। और मैं आपको बता दूं कि जो बच्चे हमारे अकेले रहते हैं ना, बहुत बार अपनी मम्मी पापा से दूर, पेरेंट्स से दूर, तो उनका ये होता है साथी ande ka Funda. तो चलिए आज मैं भी आपके साथ शेयर करती हूँ अंडे की दो दो Easy recipes जो आप झटपट बनाइए, झटपट खाइए, प्रोटीन इंटेक कीजिए और मस्त रहिए। तो चलिए रेसिपी शुरू करूँ। एक दो। Welcome to Manisha's food and travel studio. अंडे की जो आज सबसे पहली रेसिपी बनाने जा रही हूँ वो है अंडा टोस्ट। उसके लिए लगेंगे हमें कुछ ब्रेड्स। और उसके बाद देखिए मैंने थोड़े से वेजिटेबल्स काट के रखे हैं, जिसमें ये प्याज है, थोड़ी सी गाजर है, हरी मिर्चें हैं, हरी धनिया है, शिमला मिर्च है और थोड़ा सा वो साग वाला प्याज होता है ना, ग्रीन अनियन, वो है। तो बारीक बारीक हमने काट लिया है। और उसके बाद अंडे हैं और नमक है और थोड़ा सा बिल्कुल तेल लगेगा हमें, या बटर भी आप डाल सकते हैं। चलिए अब जो सबसे पहला काम करना है वो है बहुत मज़ेदार काम, बस अंडे को तोड़ना है। तो ये लीजिए, ये अंडा को मैं इस तरह से ब्रेक कर ले रही हूँ। मुझ, मुझसे तो वो एक हाथ से नहीं टूटता, अगर आपसे टूटता है तो बहुत अच्छी बात है। तो ये देखिए, ये दोनों अंडों को मैंने इस बोल में तोड़ लिया है और आप अपने हिसाब से बना सकती हैं। तो मैं सिर्फ ये दो लोगों के लिए बना रही हूँ, तो आप अपने हिसाब से अंडे बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं। उसके बाद मैंने जो ये वेजिटेबल्स काट के रखे हैं ना, इनसे इन अंडों में हमें डाल देना है। बहुत ही आसान रेसिपी है, अगर मैं आपको कहूँ कि बच्चे भी बना लेंगे तो बिल्कुल गलत नहीं होगा। तो अपने बच्चों को कुकिंग थोड़ी-थोड़ी ज़रूर सिखाइए। तो मैंने ये सारे वेजेस डाल दी हैं और ये हरी धनिया भी मैंने डाल दी है और इसमें डाल देना है थोड़ा सा नमक, बिल्कुल थोड़ा सा नमक। और ये हो गया है हमारा तैयार। बस इसे हमें अच्छा से एक विस्क देना है, क्योंकि जो, जो अंडे का जो मैं डिश बना रही हूँ ना, इसमें जितने ज़्यादा फ्लफ़ी होंगे ना उतना ज़्यादा मज़ा आएगा। तो अंडे को अच्छी तरह से फेंटना है ताकि थोड़े से फ्लफ़ी हो जाएं। इस तरह से अच्छे तरह से फ्रॉदी हो गए, इसका मतलब हमारा फेंटना हो गया है। तो चलिए अब इसे नेक्स्ट स्टेप आगे बढ़ाती हूँ। तो मैंने गैस ऑन कर लिया है और उस पर चढ़ा लिया है पैन, और मैंने लिया है नॉन स्टिक पैन या तवा ले लें आप किसी भी तरह का, लेकिन आप ऐसे जो नॉर्मल पैन होता है हमारा अगर उसमें बनाते हैं तो वो भी चलेगा। मैंने बिल्कुल थोड़ा सा तेल डाला है और नॉन स्टिक है तो उसे मैंने अच्छी तरह से फैला लिया है और उस पर डाल दे ये अंडे का घोल, बिल्कुल वो ऑमलेट वाला घोल। अब समझ में आई ना बात? बिल्कुल इसे थोड़े अच्छी तरह से फैला दे, फैला देना है और उस पर ये दो ब्रेड डाल दे रही हूँ मैं। ये लीजिए, ये डाल दिया है दो ब्रेड। ब्रेड की साइज़ के हिसाब से आप देख लें कि आपके तवे पर कितने आते हैं। और उस पर थोड़ा-थोड़ा हल्का-हल्का मैं तेल डाल दे रही हूँ।
और इसे थोड़ी देर का टाइम देना है ताकि एक तरफ से अच्छी तरह से सिक जाए और अंडा जो है वो सेट हो जाए। जो अंडे का जो घोल होता है ना, उसे कोagulation कहते हैं, जब वो गर्मी से जमता है तो तो उसे थोड़ा सेट होना ज़रूरी है। तो ये देखिए दो मिनट के बाद मैंने उसे एक फ्लिप दे दिया है और ये एक साइड हमारा बिल्कुल तैयार होने को है। और इसमें जो साइड में जो निकल रहा है ना इस तरह से, उसे आप इस तरह से अरेंज कर लें। ये देखिए फिर हमें ब्रेड को भी टोस्ट करने के लिए थोड़ा सा समय देना होगा, तीन से चार मिनट। ये देखिए अब गोल्डन कलर उसमें आ गया है। जी हाँ, और दूसरी तरफ भी जो हमारा अंडे का है वो अच्छी तरह से सिक गया है, यानी अंडे अंडर कुक नहीं होने चाहिए, उसे अच्छी तरह से कुक होना चाहिए। तो ये लीजिए मैंने उसे वापस एक बार फ्लिप कर दिया है। और इसमें दो ब्रेड हैं, इस बात का ध्यान रखते हुए देखिए एक साइड मैंने लगाया है चिली सॉस और दूसरे ब्रेड के साइज में मैंने दिया है ये रेड सॉस, वो जो टमाटो सॉस होता है। और ये बच्चों की मनपसंद चीज़ है जो आजकल हम सबको ही बहुत पसंद आने लगी है, ये है चीज़ स्लाइस। ये मैंने डाल दी है बीच में और उसे इस तरह से फ्लिप कर दें। ये लो जी, हो गई ना हमारी अंडा टोस्ट यानी कि अंडा सैंडविच रेडी। जी हाँ, देखिए कितनी आसान सी डिश है ना और कितनी प्यारी लग रही है देखने में और खाने में मैं बताऊँ बिल्कुल एक नंबर होने वाला है, सच में बहुत बहुत ज़्यादा टेस्टी होने वाली है। तो आपको दिखाती हूँ कि ये हमारी प्लेट पर आई कैसी है डिश। तो ये लीजिए, पहले देख लीजिए, ये लो, इसे आप इस तरह से छुरी से काट लें और सर्व करें। ये देखिए कलर, ओ हो हो, ये देखो गर्मा गर्म धुआं निकल रहा है ना, ओहो बहुत ज़्यादा, ओहो बहुत ज़्यादा, क्या बताऊँ मैं, मेरा तो मन हो रहा है कि मैं यहीं खा लूँ। ये देखिए, तो चलिए अब आप भी इसे बनाइए और अपने बच्चों को सिखाइए। और बच्चे जिनके लिए मैं ये बना रही हूँ उन्हें मैं कहना चाहती हूँ कि बस बनाइए और बताइए कि आपको ये मेरी ये डिश कैसी लगी है। तो चलिए हमारी अगली रेसिपी, नाम तो जान लिया आपने, egg bhurji. उसे बनाने के लिए मैंने चढ़ा दी है कढ़ाई, हमारी रेगुलर वाली कढ़ाई, पैन, तवा कुछ भी आप ले सकते हो इसमें। और इसे कर लेना अच्छी तरह से गरम और उसमें डाल दिया मैंने एक चम्मच तेल, क्योंकि मैं बस एक ही पोर्शन बना रही हूँ, बहुत ज़्यादा मैं नहीं बना रही हूँ। आप अपने हिसाब से इसे देख लेना। उसमें डाल दिया थोड़ा सा ज़ीरा। ये तो डिश इतनी आसान है ना कि मैं मतलब क्या बताऊँ। उसमें उसके बाद ये है हरी मिर्चें, उसके बाद ये है प्याज, प्याज के बाद ये है छोटी कटी गाजर। अब अपनी चॉइस की वेजिटेबल्स भी डाल सकते हैं। ये मैंने थोड़ी सी गोभी डाल दी है और उसे अच्छी तरह से बस हमें भूनना है। तो ये मैं इसे भून रही हूँ। ये देखिए अच्छी तरह से भूनना है, मतलब बिल्कुल लाल नहीं करना है, जलाना नहीं है। तो थोड़ी सी भूनने के बाद मैंने डाल दी शिमला मिर्च।
ये मेरे पास ऑप्शनल लाल शिमला मिर्च थी, वो भी मैंने डाल दी। इसे ना कलर बहुत अच्छा आता है, बहुत ही टेम्पटिंग सा होता है। तो ये देखिए हमारी सब्जियां भुन रही है ना, बहुत ही कितना कलरफुल हो गया ना, सीधा कलर्स। और थोड़ा सा मैंने डाल दिया है नमक। ये देखो वाह, लग रहा है ना कि बस सब्जियां बस इसी तरह से निकाल के खा लो। सच में बहुत ही ज़्यादा पौष्टिक बना देती, बहुत ही न्यूट्रिशियस। एक तो एग खुद से ही बहुत न्यूट्रिशियस होता है, प्रोटीन, और उसमें ये एडिशन टू फाइबर्स। ये लीजिए, तो ये डाल दिया है मैंने उसी में तोड़कर अंडा। जब हमारी सब्जियां थोड़ी सी भुन गई हैं, मैंने एक डाला, उसके बाद एक और। तो ये मैंने कहा ना बस एक पोर्शन है, यानी आप अपने आप को एकदम रिचार्ज कर सकते हो ये egg Bhurji खाकर एक प्लेट। और थोड़ा सा मैंने डाल दिया है टमेटोज़, यानी ये वन फोर्थ टमेटोज़ हैं, और थोड़ा सा ये ग्रीन अनियन वन टीस्पून। और उसके बाद देखिए ये ग्रीन रेड का कॉम्बिनेशन देखो, वाह। अब इसे अच्छी तरह से मिलाना है। स्क्रम्बल एग्स हैं, शुरू में आपको थोड़ा सा स्टिकी ज़्यादा लगेगा, लेकिन जैसे जैसे थोड़ा सा टाइम होगा ये स्टिकीनेस इसकी कम हो जाएगी और ये जो कढ़ाई में या तवे पे चिपक रहा था, चिपकना भी ख़त्म हो जाएगा और हमारा जो ये भुर्जी है ना बिल्कुल हो जाएगा तैयार। तो ये देखिए यहाँ पर मैं टेक्सचर आपको दिखा रही हूँ कि मैं भून रही थी तो आपको स्टिकीनेस ज़्यादा लग रहा था, लेकिन अभी देखिए बहुत ही अच्छी तरह से मैं नीचे भी थोड़ा सा आपको स्क्रैप करके दिखा देती हूँ, बिल्कुल भी नहीं चिपकी है। शुरू में लग रहा था कि थोड़ा सा चिपक रहा है, लेकिन वो बिल्कुल नॉर्मल है, ऐसा होगा ही। अब देखिए, अब नीचे दिखाती हूँ, है चिपका? बिल्कुल नहीं। तो ये है साइन की एकदम अच्छी सी हमारी भुर्जी तैयार हो गई। ये देखिए बिल्कुल भी नहीं चिपका है भीतर, और तेल भी बहुत ज़्यादा नहीं है, क्योंकि अगर egg Bhurji में बहुत ज़्यादा तेल होगा ना आप बिल्कुल खा ही नहीं पाओगे। तो ये देखो एकदम कम तेल में आसानी से बहुत सारी वेजिटेबल्स के साथ एक न्यूट्रिशियस, हेल्दी और Easy recipe है तैयार। Egg Bhurji इसे आप रोटी के साथ खाइए या चावल के साथ खाइए या फिर बस ऐसे ही ऐवे ही खा लो भाई, कुछ ना है तो बस egg Bhurji बनाओ और खा लो, टीवी देखते देखते एंजॉय कर लीजिए, है ना। और बनानी भी इतनी आसान है, आप ऑफिस से आओ, कॉलेज से आओ, कहीं से आओ, बस फटाफट बनाओ और खा लो। तो देखें प्लेट पर कैसी आई है, वाह it's so colourful, है ना, बहुत ही मज़ेदार। और चम्मच पे देखिए कितनी फ्रेश सी आई है। तो ये लीजिए, ये भुर्जी है तैयार। तो चलिए फटाफट से कमेंट करना शुरू कीजिए कि मेरी आज की ये दोनों डिश आपको कैसी लगी है। मैं आपको मिलती हूँ अपने किसी अगली रेसिपी वाले वीडियो में या फिर मेरी ट्रैवलिंग वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and have a nice day.